Chhattisgarh में शिक्षकों को नौकरी देने का वादा राज्य सरकार के गले की फांस साबित हो रहा है। डीएड बीएड शिक्षक संघ ने अपने 12,580 लोगों की नियुक्ति की मांग को लेकर धरने का ऐलान किया, लेकिन उनको अपना धरना स्थगित करना पड़ा। दरअसल सोमवार रात से ही ये खबर वायरल होने लगी कि संघ के प्रदेश अध्यक्ष दाऊद खान को पुलिस ने विरोध प्रदर्शन के पहले ही गिरफ्तार कर लिया है। प्रदेश के पूर्व CM ramansingh ने अपने ट्वीटर पर इस गिरफ्तारी का जिक्र किया। सुबह इस मामले में खूब चर्चा हुई। Congress ने ramansingh के दावे को झूठा बताया, मगर दूसरी तरफ डीएड बीएड संघ के लोगों ने ये बात कबूली कि पुलिस की धमकी के कारण उन्हें आंदोलन स्थगित करना पड़ा है। संघ के अध्यक्ष के मुताबिक प्रशासन ने उन पर कोविड गाइडलाइन पालन करने का दबाव बनाया, जिसके कारण उन्हें अपना आंदोलन रोकना पड़ा।
हर प्रकार के धरना प्रदर्शन, जुलूस, सांस्कृतिक कार्यक्रमों पर रोक है। अगर आपने किसी प्रकार का भी प्रदर्शन किया तो आप लोगों के ऊपर दंडात्मक कार्यवाही की जाएगी और खासकर जो जो पदाधिकारी हैं, आपके जिला अध्यक्ष हैं, इनकी जिंदगी दूभर कर दी जाएगी। इनको कहीं पर भी नौकरी के लिए <clears throat> नहीं मिल पाएगी, इनको नौकरी, इन, इनको इनकी जिंदगी हम दूभर बना देंगे करके साफ तौर पर चेतावनी दी गई।
दोपहर इस बात को लेकर असमंजस रहा कि शिक्षकों का धरना होगा या नहीं, वो गिरफ्तार हुए या नहीं। इसके बाद शिक्षक संघ के लोगों ने सामने आकर कहा कि उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया है। कलेक्टोरेट गार्डन में एक मीटिंग के बाद उनका प्रतिनिधिमंडल शिक्षा मंत्री से मिलने पहुंचा।
केवल शिक्षक और सहायक शिक्षक की नियुक्ति बाकी है। व्याख्याताओं की लगभग छब्बीस दो दो हज़ार करीब, ढाई हज़ार करीब से ऊपर की नियुक्ति व्याख्याताओं की हो चुकी है। तो अब इनकी बारी है और इनका भी हम लोग प्रयास करेंगे कि जैसे ही कोरोना कम होता है, स्कूलों की जैसे खुलेगी, हम लोग उसी भर्ती की प्रक्रिया शुरुआत करेंगे।
उधर इस कवायद के बीच विपक्षी दल BJP ने कहा कि सरकार का रवैया तानाशाही है, सरकार अपना वादा निभाए।
बाद में मुख्यमंत्री का आया था कि हम इसको एक सप्ताह के अंदर में इनकी नियुक्ति हो जाएगी। अब जब ये प्रदर्शन कर रहे हैं तब यह कहा, धमकी दिया जाता है कि चार पांच लोगों को देख लिया जाएगा। मुझे लगता है कि ये सरकार के तानाशाही रवैया है और जिस प्रकार से दादागिरी कर रहे हैं ये लोकतंत्र में उचित नहीं है।
प्रदेश में इससे पहले 7 सितंबर 2020 को शिक्षकों ने आंदोलन किया था। उसके बाद 2000 से ज्यादा शिक्षकों की नियुक्ति भी हुई, लेकिन फिर कोरोना के बढ़ते प्रकोप की वजह से ये नियुक्तियां अटक गई। इसी को लेकर अब संघ एक बार फिर सड़कों पर उतरना चाहता है। विपक्ष उनके आंदोलन को हवा देना चाहता है, लेकिन सरकार बातचीत के जरिए मैटर को सुलझाने में जुट गई है। अभिषेक शुक्ल, Bansal News, रायपुर।
नमस्कार, मैं हूं विकास द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है मिसगाइड आंदोलन। जी हां, आपको सुनकर शायद आश्चर्य हो रहा होगा कि मिसगाइड आंदोलन ये शब्द कहां से आया। तो आंदोलन भी मिसगाइड होते हैं। छत्तीसगढ़ के डीएड-बीएड संघ का रायपुर में धरना प्रदर्शन और रैली का तय कार्यक्रम था, लेकिन ये हो नहीं पाया। दरअसल सोमवार रात से ये खबर वायरल होने लगी। आज जिस दौर में हम हैं वहां वायरस से तेज गति से सूचनाओं का प्रवाह इतना तेज है कि खबरें कब वायरल हो जाती हैं ये भी पता नहीं चलता। तो इस वायरल होती खबर में क्या कुछ था? इस खबर में था कि प्रदेश अध्यक्ष को पुलिस ने विरोध प्रदर्शन से पहले ही गिरफ्तार कर लिया है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर ramansingh ने इस मौके का पूरा पूरा फायदा उठाया और अपने ट्विटर पर इस गिरफ्तारी का जिक्र कर दिया। सुबह यह मामला सियासत के गर, गलियारों में इतना गरमाया और उसके बाद Congress ने ramansingh के दावे को पूरी तरह से झूठा बता दिया। लेकिन दूसरी तरफ डीएड-बीएड संघ के लोग आगे आए और पुलिस प्रशासन पर इल्जाम जड़ दिया। अब BJP एक बार फिर मैदान में थी और उन्होंने जिस तरह से रुख अख्तियार किया, सरकार पर BJP का हमलावर रुख देखने को मिला। BJP ने कहा यह तानाशाही रवैया है, शिक्षकों की आवाज दबाई जा रही है। आज इसी मुद्दे पर बात करेंगे और इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ पैनल में इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार रामावतार तिवारी जी, नेता BJP, BJP से नेता हैं अमित चिमनानी जी और Congress से प्रवक्ता हैं अभय नारायण राय जी। आप तीनों मेहमानों का स्वागत है और जो मुद्दा है वो तो आप सभी के सामने है। सबसे पहला सवाल जो है और प्रतिक्रिया मैं चाहूंगा वरिष्ठ पत्रकार राम अवतार तिवारी जी आपसे इसका जवाब चाहूंगा। हर दिन सियासत में एक नया मुद्दा निकल के आता है, जैसे हम मुद्दे की तलाश में रहते हों कि आज का मुद्दा क्या होगा, आज किस मुद्दे को लेकर हम विरोध पर जाएंगे, और तमाम चीजें ऐसी हैं कि असल मुद्दा उस पूरी बहस में से गायब हो जाता है और Congress BJP को हम रोज आमने सामने देखते हैं। क्या कुछ कहेंगे तिवारी जी?
देखिए, इस समय राजनीति का समय नहीं है, उसके बावजूद भी हर कोई राजनीति अपने स्वार्थ के लिए करना चाहता है, वो इस मुद्दे पे भी देखने को मिल रहा है।
जी।
ये कोविड का समय है, इस समय दूरी बनाएं, पालन करें, थोड़ा व्यवस्थित तरीके से जिएं। तो अभी भी आप आंदोलन कर रहे हैं, तो आंदोलन की जरूरत क्यों है? है हो है आपकी मांग जायज है आपको सत्तारूढ़ दल ने वादा किया है, उस वादे को पूरा भी होना चाहिए, पर यह क्या समय सही है?
जी। जी।
एक तरफ केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, सभी सरकारों ने नियुक्तियां रोक दी है।
जी।
नियुक्तियां इसलिए रुकी है कि सरकारों के खजाने खाली हैं, दूसरा, स्कूल लग नहीं रहे हैं। तीसरा, इस समय सरकारी कामकाज भी 30 परसेंट हो रहे हैं।
जी।
तो ऐसी स्थितियों में अचानक आंदोलन करना एक तरह से गैर वाजिब लगता है। इस समय तो अपनी अपनी जान बचा ले, अपने परिवार के आसपास के लोगों को मदद कर ले और किसी तरह आने वाले भविष्य जो है अच्छा हो, इसके दिशा में काम करे, वो ज़्यादा फायदेमंद है।
जी बिल्कुल। जी। जी
अन्यथा राजनीति के लिए तो बहुत सारा समय अभी ढाई साल सरकार के हैं।
बिल्कुल सही बात है। कई मुद्दे, कई कई
नियुक्तियां का वादा इस सरकार ने किया था, वो पूरा होना चाहिए, मगर अभी थोड़ा रुक जाएं, उसके बाद सारे लोग राजनीति करते रहें।
जी। जी। जी बिल्कुल सही बात है। हम आ, अगला सवाल मेरा अभय नारायण राय जी आपसे मैं प्रतिक्रिया चाहूंगा। वादा किया तो निभाना पड़ेगा, एक गाना है एक फिल्म में, लेकिन वहां पर प्रणय निवेदन की बात कही गई है, लेकिन यहां तो BJP कह रही है कि वादा किया है तो निभाना पड़ेगा। उस पड़ेगा और इस पड़ेगा में जमीन आसमान का फर्क है, आप बखूबी समझते हैं, क्या कुछ कहेंगे?
सर्वप्रथम मैं राम अवतार तिवारी जी और भाई अमित चिमनानी जी को नमस्कार करता हूं।
जी।
आज जिस विषय पर और जो आपने मुद्दे का सब अपना विषय रखा है, मिसगाइड आंदोलन, तो वो मुद्दा, वो जो नाम है वो पर्याप्त है कि इस मिसगाइड आंदोलन के प्रणेता कौन है और जनता को मिसगाइड करने का काम कौन कर रहा है।
जी। जी।
राम अवतार तिवारी जी ने बहुत प्रमुखता से, बड़ी गंभीरता से ये बातें कही कि कोरोना महामारी के समय में आज अपनी जान बचाना इम्पोर्टेंट है, सारी काम, सारे काम उसके बाद हैं।
जी।
रही बात Congress के वादों का, तो हमने जितने भी वादे किए थे हम उसमें से साठ सत्तर परसेंट वादे पूरे कर चुके हैं और जो वादे बचे हैं हमारे पास ढाई साल का समय है, हम उन वादों को भी पूरा करेंगे, क्योंकि वादा पूरा करने के बाद हमको जनता के बीच में जाना है, जनता को अपना हिसाब देना है।
जी।
तो हम वादा पूरा करके ही जनता के बीच में जाएंगे तो हम अपना हिसाब दे पाएंगे।
जी। जी।
जहां तक शिक्षक संघ की बात है, बारह हजार पाँच सौ अस्सी पदों की बात है, तीन पदों की भर्ती होनी थी, व्याख्याता, शिक्षक और सहायक शिक्षक।
जी।
व्याख्याता की नियुक्ति दो हजार पदों पे कर दी गई, उनके वेरिफिकेशन कर लिए गए, उनको नियुक्ति दे दी गई।
जी।
अब शिक्षक और सहायक शिक्षक की नियुक्ति होनी है। सबसे बड़ा काम है वेरिफिकेशन करने का।
जी।
जब अपने डॉक्यूमेंट लेके वो स्कूल में या जहां भी बनाया जाएगा नोडल अधिकारी उनके पास जाएंगे तो
तो सर क्या वेरिफिकेशन पर्याप्त है? जी। सर वेरिफिकेशन आपने कहा सबसे बड़ा काम है वेरिफिकेशन करना।
आज आज जो कोविड के समय में संभव नहीं है कि उनको बुला के वेरिफिकेशन किया जाए।
सर एक छोटी छोटा सा सवाल इसमें निकल करके आता है कि अगर कोई भी विधायक चुनाव जीत जाए, उसको प्रमाण पत्र नहीं दिया जाए और उसको विधानसभा में शपथ ना दिलाई जाए, तो क्या विधायक इतना इंतजार कर लेंगे?
देखिए, जब समय आता है तो सबको इंतजार करना पड़ता है। आज हम और आप इतना इंतजार कर रहे हैं कि जो मरीज भर्ती है उसको हम देखने नहीं जा पा रहे हैं। हमारे घर के हमारे भाई, हमारी माँ, हमारी बेटा भर्ती है और हम अस्पताल नहीं जा पाते, घर में ठीक होके आने का इंतजार कर रहे हैं।
जी
हम हम इस महामारी में बैठे हैं। तो ये इंतजार सिर्फ इसके है कि ऑफिस चलने लगे, सारे काम सुचारू रूप से होने लगे तो शिक्षकों की भर्ती भी चालू होगी और उनका वेरिफिकेशन करके उनको नियुक्ति दे दी जाएगी।
जी ठीक ठीक बात है सर। हमारे साथ BJP BJP से
उससे कोई इनकार नहीं कर रहा है। लेकिन जो आपने दिया नाम इसका मिस गाइड, तो आज आज मिस गाइड करने का काम प्रदेश की जनता को पूर्व मुख्यमंत्री ने किया।
जी जी सर, सर मैं लौटूंगा आपके पास वापस। जी सर, सर मैं आपके पास वापस लौटूंगा।
पूर्व मुख्यमंत्री के ट्वीट ने आज मिसगाइड किया जनता को।
आप मैं मैं आपके पास वापस लौटूंगा।
और मुझे शर्म आई कि 15 साल के मुख्यमंत्री ट्विटर पे झूठ बोल रहे हैं।
फिलहाल हमारे साथ अमित चिमनानी जी BJP से जुड़े हुए हैं, उनकी भी सर प्रतिक्रिया ले लेते हैं एक छोटी सी।
आज टूल किट का और झूठ का मुद्दा सिद्ध हो गया कि कैसे।
अमित जी, अमित जी, जिस तरह से पूरा मामला सामने आया है और प्रतिक्रिया आई है अभय नारायण राय जी की, वो भी आपने सुनी, क्या कुछ कहेंगे? एक छोटी सी प्रतिक्रिया आपकी।
Congress को ये पता ही नहीं कि जो शिक्षक आंदोलन कर रहे हैं उनकी स्थिति क्या है।
जी।
ये वो शिक्षक हैं जो युवा पीढ़ी का भविष्य बनाने के लिए आगे आने वाले थे। तो हम कॉमन सेंस पे और इनकी बुद्ध मान्यता पे सवाल ना उठाएं तो ज्यादा अच्छा होगा। इनको पता है कि कोरोना काल चल रहा है, लेकिन क्या करें अगर पेट में रोटी नहीं है? क्या करें अगर मनरेगा में मजदूरी करनी पड़ रही है? क्या करें कि उनके घर से कई परिवार के सदस्य मर गए हैं? और क्या करें कि चार आंदोलन करने के बाद ये पांचवी जब उन्होंने आंदोलन की तैयारी की तो भी सरकार के जवाब जस के तस। नवंबर 2019 वो महीना था जब सारी प्रक्रिया विकास जी संपूर्ण हो चुकी है। आखिर ये इंतजार इतना लंबा क्यों हो रहा है? और कोरोना काल का बहाना है, यही कोरोना काल है जिसमें तेरह मंत्रियों के लिए Congress ने पंद्रह संसदीय सचिवों की नियुक्ति की, निगम मंडलों की नियुक्ति की, आत्मानंद स्कूलों में चालीस चालीस हजार रुपए की सैलरी देने वाले शिक्षकों की नियुक्ति हो रही है, अनुकंपा नियुक्ति हो रही है।
जी
तो ये बारह हजार लोग, इनका क्या दोष है कि क्यों आप कोरोना काल में कब तक लटकाएंगे? और एक बड़ी बात जो ये कह रहे हैं माननीय विकास जी कि हमको आप शमशान घाट में ड्यूटी लगा दो, इनकी संवेदनशीलता को समझने की जरूरत है।
जी सर, लेकिन वो तो कह रहे हैं कि कोरोना काल निकल जाने दीजिए, वो कह रहे हैं कि कोरोना काल निकल जाने दीजिए, हम सबको नियुक्तियां देंगे, हमने वादा किया है तो हम निभाएंगे भी, ये सीधा स्टेटमेंट उन्होंने दिया है।
हमको आप कोरोना वॉरियर्स बना दो।
सर मैं लौटूंगा आपके पास, अभय सर मैं आपके पास वापस लौटूंगा, प्रतिक्रिया ले ले लीजिए। अमित जी।
देखिए, देखिए कोरोना काल अब चल रहा है, तीसरी लहर आएगी कि नहीं आएगी, क्या होने वाला है ये भविष्य के गर्भ में है।
जी।
लेकिन दो साल से ये शिक्षक आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात, कोरोना काल होने की वजह से सरकार ने नियमों में बदलाव किया है और जो शिक्षकों को वेतन देती थी उसको उसको कटौती करके उसमें स्टाइफंड वर्ड जोड़ा है।
जी।
तो स्टाइफंड तो दीजिए ना। कोरोना काल के लिए जो नियम आपने बनाए हैं उसको आप खुद पालन नहीं कर रहे हैं।
जी।
आप स्टाइफंड और आप स्कूल नहीं खोलेंगे तो क्या इनकी नियुक्ति यूं ही लटकी रहेगी? क्या इनके घर में राशन और खाने की कमी रहेगी? क्या ये लोग आंदोलन को मजबूर रहेंगे? आखिर कोई तो आखिरी तारीख सरकार को देनी होगी।
जी चले, आ, हम वरिष्ठ पत्रकार राम अवतार तिवारी जी की ओर रुख करते हैं और उनसे जान लेते हैं, क्योंकि दोनों सभी की प्रतिक्रिया इस सर एक राउंड हो चुका है, दूसरे राउंड में मैं वापस लौटूंगा आपके पास। सर तिवारी जी, जिस तरह से हम पूरे मामले को देखते हैं, एक बात मुझे याद आती है, जिस तरह से गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था कि अगर दुनिया में ढेरों बुद्धिमान ना हुए होते तो ये दुनिया बड़ी सरल हो गई होती। तो सर कितनी सरल प्रक्रिया है, सब कुछ सरल था, लेकिन उसको जबरदस्त तरीके से जटिल बना करके प्रस्तुत किया जाता है और मुद्दे सामने आते हैं। क्या कुछ कहेंगे, कैसे कैसे चलेगा सर? जी सर।
देखिए, जो ये शिक्षक हैं उनका जो आंदोलन है वो अभी का नहीं है, ये पिछले पाँच साल भाजपा सरकार के समय का है।
जी।
उस समय भी प्रक्रिया, उस समय भी वादे थे, वो वादे पूरे नहीं हुए, तब bhupeshbaghel ने ये वादा पूरा करने का वादा किया था।
जी।
तो ये जो मांग है ये भाजपा सरकार के समय, उस समय से आंदोलन चल रहा है, ये अभी का नहीं है। एक बात। दूसरी बात कि जिस तरह से स्कूल कॉलेज बंद है, पूरे जो स्थायी शिक्षक है वो पढ़ा नहीं रहे हैं, पूरा शिक्षा व्यवस्था ठप है, जो जो युवा वर्ग है उसका भविष्य चौपट हो रहा है।
जी। कहीं कोई गतिविधि नहीं है सर, सही बात है।
तब अब इस स्थिति में जो नियुक्ति करना व्यवहारिक है या अव्यवहारिक है, नियुक्तियां होनी चाहिए, नियुक्ति आदेश देकर उनको संतुष्ट किया जा सकता है, ये किस तरह से हो ये देखना चाहिए।
जी।
देखो, आंदोलन प्रदर्शन का वक्त नहीं है, ये बात है।
बिल्कुल ठीक बात है। जी।
दूसरी बात, इन शिक्षक जो, जो बेरोजगार जो थे उनको रोजगार मिल गया, उसकी प्रक्रिया पूरी हो गई। अभी मंत्री जी ने कहा कि हम करेंगे, तो इसकी जो प्रक्रिया है वो वास्तविक में उन बेरोजगारों को करने की दिशा में एक एक कदम आगे बढ़ना पड़ेगा। वो कैसे बढ़ेगी ये सरकार के ऊपर है, सरकार कैसे विश्वास हासिल करेगी ये उसके ऊपर है।
बिल्कुल। बिल्कुल सर, बात भरोसे वाली भी है, स्टाइपेंड भी तो दिया जा सकता है सर।
दूसरी बात यह है कि शिक्षक जो है आंदोलन प्रदर्शन के पहले एक तरीका, एक तरीका ये लोग आपसी बातचीत से रास्ता निकाल सकते थे, सड़क के आने के बजाय मंत्रियों से, सरकार से अगर बातचीत सार्थक तरीके से करते तो ज्यादा बेहतर होता।
बिल्कुल सर, ठीक बात है सर, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है सर। संतुलन से ही रास्ता निकलेगा, अगर सृजन करना है तो संतुलन ही साधना होगा, संघर्ष से तो सर विकृति ही आएगी, और ये हम लगातार देखते आ रहे हैं। कई साल गुजर गए, सियासत आज का मसला नहीं है, हम राजशाही के दौर से लेकर आज तक यहाँ खड़े हुए हैं सर, आज 2021 में, लेकिन हम लगातार ये देखते हैं कि मुद्दे तलाशे जाते हैं और उस पर बहस की जाती है। हालांकि मुद्दे निकल के आना ज़रूरी है, विरोध भी होना ज़रूरी है, लेकिन सर संतुलन बिठाया जाना ज़रूरी है, सामंजस्य बिठाया जाना ज़रूरी है। खैर हम रुख करेंगे हमारे Congress से जुड़े हुए जो मेहमान हैं अभय नारायण राय जी का। अभय जी, जो कुछ यहाँ पर बातचीत हुई वो सब कुछ आपके सामने है। जिस तरह से BJP से हमारे मेहमान जो हैं अमित चिमनानी, उन्होंने सवाल उठाए हैं और उन्होंने अपनी बात कही है, आप कुछ कहना चाह रहे थे, आपकी प्रतिक्रिया।
जी सर।
अमित चिमनानी जी को और भारतीय जनता पार्टी को पंद्रह साल तक याद नहीं था कि ये बेरोजगार हैं, ये मनरेगा में काम कर रहे हैं, ये खाना खा रहे हैं कि नहीं खा रहे हैं, इनके क्या परेशानी है।
जी।
जब ये भर्ती हो गए तो उनकी चिंता कर रहे हैं।
जी।
पंद्रह साल तक आपने इन्हें बेरोजगार रखा, पंद्रह साल तक आपने पदों को खाली रखा।
जी।
भूपेश सरकार बनने के दो साल के अंदर हमने भर्ती निकाली, हमने परीक्षाएं आयोजित कर ली, हमने उनका चयन कर दिया।
जी।
अब कोरोना के कारण, इस महामारी के कारण नियुक्ति देने में देर हो रही है तो ये छाती पीट रहे हैं, ये विधवा विलाप कर रहे हैं।
जी। सर तो इस पर उन्हीं से जवाब ले लेते हैं ना।
अरे शर्म आनी चाहिए, पंद्रह साल तक आपने लोगों को बेरोजगार रखा था।
इस सर सर इस पर अमित जी से ही जवाब ले लेते हैं। अमित जी क्या कहेंगे?
दो लाख लोगों का हमने संविलियन किया, दो
अमित जी,
ठीक है, अभय जी को चुप करा दीजिए।
लाख शिक्षाकर्मी,
एक मिनट।
अभय जी आप आ,
पंद्रह साल लगातार आंदोलन होते रहे।
अभय जी आपकी बात पर अमित जी से ही जवाब ले लेते हैं। अमित जी।
देखिए, जिस प्रकार Congress के प्रवक्ता शब्दावली का इस्तेमाल करते हैं विधवा विलाप, हम यहाँ विपक्ष में हैं।
जी
विपक्ष का क्या दायित्व है, जनता ने क्या काम दिया है हमको कि सरकार जो वादे करके आई है अगर पूरे नहीं करती।
बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी वही कर रही है।
एक मिनट अभय जी, मैं बीच में नहीं बोल रहा था, प्लीज मुझे अपनी बात रखने दीजिए, मेरा निवेदन है। हमें अपना दायित्व पूरा करने से, एक मिनट अभय जी, अभय जी, अभय जी
नहीं, जनता ने सच बोलने का है। ramansingh ने झूठ बोला और आप भी झूठ बोल रहे हैं।
सर सुन लीजिए,
डिबेट को
ramansingh
सर सुन
डाइवर्ट करना चाहते हैं
भी झूठ बोल रहे हैं
लीजिए, सुन
आप, मुझे पता है
और आप भी झूठ बोल रहे हैं।
लीजिए, बारी बारी से हम हर एक तक अगर हम अगर हम आराम से, जी जी अमित जी आप अपनी बात रखिए, हम बारी बारी से सभी की प्रतिक्रिया लेंगे।
सारे Congress के नेता यही करेंगे। विकास जी मुझे अवसर दे दीजिए प्लीज। विकास जी,
अभय जी, अभय जी प्रतिक्रिया तो लेनी होगी, लोकतंत्र है सर, विरोध और समर्थक दोनों को हमें सुनना सुनना पड़ेगा सर, लोकतंत्र की बात है
नहीं, झूठ बोलने से सुनेंगे नहीं हम लोग। बोलिए बोलिए
सर,
तो
बोलिए बोलिए।
sir Congress, sir,
सुनना तो पड़ेगा सर, उन्होंने आपको सुना है तो आपको भी उन्हें सुनना पड़ेगा। अमित जी।
sir Congress Congress कभी भी लोकतंत्र की हिमायती नहीं रही है। आपको मैं एक मैसेज पढ़ के दिखा रहा हूं, ये भाजपा का आरोप नहीं है, ये हम पे आरोप लगा रहे हैं ना, ये शिक्षक अभ्यर्थी ने लिखा है जो अपनी नियुक्ति का इंतजार कर रहा
जी।
Congress Congress है तो लोकतंत्र है।
है। कल हमारे पदाधिकारी को, सुनिए सर, ये शिक्षक अभ्यर्थी लिख रहा है, कल हमारे पदाधिकारी को जिंदगी बर्बाद करने की धमकी दी गई, सारे दबाव बनाने वाले हथकंडे अपनाए गए, हमें बोलने नहीं दिया जा रहा है।
बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं आप लोग। अरे ramansingh ने झूठ बोला है, ramansingh ने झूठ ट्वीट किया है।
अभय जी दो मिनट चुप हो जाइए। अभय जी
और Congress
सर
ये सभ्य तरीका नहीं है आपका, ये
है तो लोकतंत्र है,
सर सर
सभ्य तरीका नहीं है।
Congress है तो
सर आप दोनों
आप
लोकतंत्र है।
शांत हो जाएं, हम
आप
शिक्षकों को भी दबा रहे
यहां
आप अपनी बात रखिए,
हैं, आप
एक विषय पर
झूठ मत बोलिए।
विपक्ष को भी बोलने नहीं दे रहे हैं,
मंथन करने के लिए बैठे हुए हैं। सर
आप झूठ बोलिए
ये सभ्यता से डिबेट नहीं हो रहा
सर
और चिल्लाइए
है। बीच में
भाषाई मर्यादा बनी
मत।
बोल रहे हैं, आपको बोलने नहीं दिया जाएगा,
रहेगी।
आपका चिल्लाहट सुनने के लिए नहीं
आपको बोलने नहीं दिया
सर आप
बैठे हम लोग।
जाएगा, आप बीच में ना गए।
लोग आदर्श हैं लोगों के लिए, बहुत सारे लोग आपको फॉलो करते हैं।
आप झूठ बोल रहे हैं।
नहीं विकास जी मुझे अवसर दीजिए, विकास जी मेरी बात पूरी होने नहीं दी गई है,
सर सर मेरी बात सुन लीजिए, निवेदन स्वीकार कर लीजिए। आप लोगों को बहुत सारे लोग सुनते भी हैं, फॉलो भी करते हैं। क्या मैसेज देंगे हम आने वाले समय में कि राजनीति का आधार विरोधी है, हम विरोधी को बर्दाश्त नहीं करेंगे, हमारा विरोधी कोई नहीं होना चाहिए।
सुन लीजिए सर,
सर कैसे देश चलेगा ऐसे?
बात पूरी होने दीजिए
विरोधी भी होना
बोलिए बोलिए
सर, मेरी बात होने
चाहिए तभी तो
बोलिए
दीजिए।
लोकतंत्र की खूबसूरती होती है सर, विरोधी विरोधी का होना।
बोलिए।
सर मेरी बात पूरी होनी चाहिए।
तो एक एक करके सुन लीजिए सर, जनता तक भी बात जाएगी और आप भी अपनी बात कह पाएंगे। नहीं तो अगर बहस करेंगे तो हमें ही कुछ समझ में नहीं आएगा कि हम क्या कुछ कहना चाह रहे थे। सर एक एक करके प्रतिक्रिया ले लेते हैं। अमित जी अपनी बात पूरी करें। अभय जी मैं लौटूंगा आपके पास वापस, थर्ड राउंड में मैं वापस लौटूंगा आपके पास।
सर, सर जब जब शिक्षक अभ्यर्थी ये लिख रहे हैं कि हमें जिंदगी बर्बाद करने की धमकी दी जा रही है, तो ये ये सरकार का रवैया क्यों है, मैं जानना चाहता हूं।
जी।
आखिर उन शिक्षकों को अपनी बात रखने का अधिकार है कि नहीं है? आप क्यों उन्हें डरा धमका रहे हैं? आप किस लोकतंत्र की बात करते हैं? और आप भारतीय जनता पार्टी की बात इसीलिए करते हैं क्योंकि आप अपने वादे पूरे नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो दमनकारी नीति Congress ने अपनाई है, ये जो धमकी दी जा रही है शिक्षकों को जो अपने हक की बात कर रहे हैं, उसके लिए जवाब देंगे प्लीज। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, शिक्षक अभ्यर्थी कह रहे हैं, उसका मैसेज मैंने पढ़ के बता दिया, ये मेरा आरोप नहीं है, ये सत्य है।
जी। ठीक बात है, ठीक ठीक बात है। इस पर जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं अभय जी का। अभय जी, बाइट भी है सामने और ये आ, मैसेज भी उन्होंने सुनाया है पढ़ करके, क्या कुछ कहेंगे? आपका कहना है कि कोई किसी ने भी ऐसा मैसेज नहीं भेजा, जबकि हमने अपना जो पैकेज दिखाया, जो रिपोर्ट आपको दिखाई है, उसमें अभ्यर्थी कहते हुए नजर आ रहे हैं सर साफ तौर पर, क्या कहेंगे?
विकास विकास जी, ramansingh जी ने सुबह ट्वीट किया कि रात को ही शिक्षक संघ के पदाधिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि शिक्षक संघ डीएड बीएड के जो सचिव हैं सुशांत धराई जी ने ramansingh के ट्वीट को नकारा।
जी। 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 जी।
उन्होंने ट्वीट करके कहा कि हमारा कोई पदाधिकारी गिरफ्तार नहीं है।
जी।
रायपुर पुलिस ने इनकार किया और ट्वीट किया रायपुर पुलिस ने कि कोई शिक्षक संघ के पदाधिकारी गिरफ्तार नहीं किया गया है।
जी।
तो झूठ झूठ झूठ, आखिर टूल किट का सहारा कब तक?
जवाब नहीं दे रहे हैं, मैंने जो पूछा उसका जवाब नहीं
जी।
कब तक टूल किट और झूठ का सहारा लेंगे?
दे रहे हैं।
कब तक ramansingh ट्वीट करेंगे झूठ?
मैंने क्या पूछा? एक दस सेकंड विकास जी, दस
जी।
और
सेकंड, दस सेकंड,
जी जी।
किसी अब, किसी अभ्यर्थी ने अगर कहा है,
एक छोटी सी प्रतिक्रिया। जी।
दस सेकंड।
किसी अभ्यर्थी ने अगर कहा है तो
जी। अभय जी, अभय जी, अमित जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
तो उस,
जी, एक छोटी सी प्रतिक्रिया, बहुत कम समय है हमारे पास।
सर गिरफ्तार करने से बहुत बड़ी बात है कि जिंदगी बर्बाद करने की धमकी देना।
बिल्कुल बिल्कुल बोलिए।
जी।
क्यों दे रहे हो? किसकी जिंदगी बर्बाद करोगे? अभय जी इस पे जवाब दो, किसकी बर्बाद करोगे
जिंदगी तो भाजपा ने बर्बाद की, पंद्रह साल तक पदों को खाली रखा, पंद्रह साल तक पदों को खाली रखा,
आप? आप क्यों धमकी दे रहे हैं शिक्षकों को?
जी।
बेरोजगारों की जिंदगी बर्बाद हुई, इसलिए सरकार बनी है।
चले चले हम आप आप दोनों को हमने पर्याप्त मौका दिया है।
ramansingh सरकार, ramansingh सरकार चौदह सीट में इसलिए सिमट गई।
एक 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 छोटी सी प्रतिक्रिया रामावतार तिवारी जी की भी ले लेते हैं, वो विश्लेषक के तौर पर मौजूद हैं। रामावतार तिवारी जी, आपने पूरा सुना, पूरा देखा। एक तरफ से कहा जा रहा है कि यह आरोप झूठा है, बेबुनियाद है, एक तरफ कहा जा रहा है कि ऐसा कोई मुद्दा ही नहीं है। सब कुछ उलझा हुआ है, इतना ज्यादा उलझा हुआ है कि शायद सुलझाने में कितना वक्त लगेगा ये तो कोई नहीं कह सकता। आपने पूरी चर्चा सुनी है, क्या कहेंगे, आपका एक्सपर्ट व्यू?
Chhattisgarh पिछड़ा इलाका है, शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लिए नियुक्तियां होनी चाहिए।
जी।
नियुक्तियों के लिए जो पात्र हैं, जिनका चयन हो चुका है, उसकी आगे की प्रक्रिया करनी चाहिए सरकार को।
जी। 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 जी।
इसके आपसी बैठकर सभी लोगों के, ये राजनीति करने का समय नहीं है, सभी लोगों को वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए काम करना पड़ेगा। आरोप प्रत्यारोप की राजनीति तो कर सकते हैं, हर कोई अपनी दलीय प्रतिबद्धता के अनुसार बात कर रहा है। जो वर्तमान समय है, वर्तमान समय क्या कह रहा है उसके अनुसार भी बात करें और उसके अनुसार अगर काम करेंगे तो, तो ये हो हल्ला, हंगामा और आंदोलन की जरूरत नहीं पड़ेगी।
जी। जी। जी बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल सही बात है। मैंने जैसा कि पहले कहा था, मैं बात दोहरा रहा हूं कि संतुलन से ही हल निकलेगा, सामंजस्य से ही हल निकलेगा, संघर्ष से नहीं निकलेगा सर। हमें समझना होगा बातों को, हमें चीज़ों को समझना होगा, हमें मुद्दों को समझना होगा, किस वक्त के कौन से मुद्दे ज़रूरत हैं, इस पर भी बात करनी होगी। क्योंकि हर दिन हम देखते हैं कि एक नया मुद्दा सियासत में गर्मा जाता है और उस मुद्दे में से जिस वजह से वो मुद्दा निकल करके आया, अब टूल किट की बात कर लें, धान की बात कर लें, अगर धान का मुद्दा है तो किसान गायब हो जाता है, शिक्षक आंदोलन की बात कर लें तो उसमें से शिक्षक गायब हो जाता है। हम देखते हैं कि BJP और Congress अक्सर आमने सामने होती है। सर हमारा इतिहास बहुत पुराना है, हमने देखा है कि कितनी सकारात्मक राजनीति के, अगर कुछ कुछ एक उदाहरणों को हम छोड़ दें तो कितनी सकारात्मक राजनीति इस हिंदुस्तान के इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज है, जहां पर वो आ, मानदंड स्थापित किए गए, वो मानक स्थापित किए गए जो लोकतंत्र की एक सच्ची मिसाल को पेश करते हैं। सर बहुत कुछ है, समृद्धि बहुत कुछ है और हमें वो लगातार मिली भी है, लेकिन बावजूद इसके आज हम क्या कर रहे हैं सर, ये भी हमें समझना होगा, गौर करना होगा कि आने वाली पीढ़ी को हम क्या सौंपेंगे कि राजनीति का आधार विरोध होता है, क्या इतना काफी है सर? सोचने वाली बात है। खैर, आप तीनों मेहमानों का हमसे चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो Chhattisgarh में लगातार सियासत गर्म है, हर एक मुद्दे पर सियासत हो रही है, हर दिन एक नया मुद्दा निकल करके आता है। आज भी एक ऐसे ही मुद्दे को लेकर हमने बात की। आप फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।